Hello everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, GKGS की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे GKGS का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 प्रश्नों का हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष B.Ed entrance exam, D.El.Ed entrance exam में पूछे जाते हैं। तो पूरी क्लास ध्यान से देखना और जितने भी क्वेश्चन आपके करेक्ट हों कमेंट बॉक्स में अपना रियल स्कोर ज़रूर बताना। और भी क्लासेस अगर आप लोगों को देखनी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। ओके, चलिए बताएंगे सभी लोग, वॉइस क्लियर आ रही है। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, सभी लोग जवाब देंगे। एक मार्क का संबंध किससे है? बताइए सब लोग। गुड आफ्टरनून सभी को, गुड आफ्टरनून। चलिए बताएंगे सब लोग, एक मार्ग का संबंध किससे है? सभी लोग जवाब दीजिए भाई, एक मार्ग का संबंध किससे है? तो इसका संबंध गुणवत्ता से है, ठीक है ना। पहला का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, इनमें से कौन सी झील भाखड़ा नागल परियोजना से जुड़ी हुई है? Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल पे पहली बार आओ तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी B.Ed entrance exam, Bihar D.El.Ed entrance exam, UP D.El.Ed की, टेट सीटेट की, टीचिंग एग्जाम की कोई भी अपडेट आएंगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी। एंड आगे भी जब आप लोग तैयारी करेंगे टेट सीटेट की तो उसकी भी जानकारी आपको मिलती रहेंगी, वो भी तैयारी आप लोग कर सकते हैं हमारे चैनल से, ठीक है। चलिए, तो इनमें से कौन सी झील है जो भाखड़ा नागल परियोजना से जुड़ी हुई है? तो वो है गुरु गोविंद सागर। यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, क्या है? खामसीन क्या है बताइए, खामसीन क्या है? तीसरा का जवाब दीजिए, खामसीन क्या है बताइए, खामसीन क्या है? तो खामसीन एक जो है बालू से भरा जो है शुष्क तूफान है। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में है बताइए। चौथा का जवाब दीजिए। तो भारत का सबसे जो ऊंचा जलप्रपात है वो आपका है कौन सा है? जोग जलप्रपात है। कहाँ पे है? कर्नाटक में है। ऑप्शन यहाँ पे ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस नदी में है? शरावती नदी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कारकों में से कौन सा एक जो है जलवायु का निर्धारित कारक नहीं है? तो देशांतर आपका नहीं है। फाइव का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वह मिट्टी जो वर्षा के कारण गहन निछालन की ओर प्रवृत्त है क्या कहलाती है? क्या कहलाती है बताइए सब लोग।
वीडियो को लाइक कर दो सभी लोग। सिक्स का यहाँ पे आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, लेटेराइट मिट्टी, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित नगरों में से कर्क रेखा के निकटतम कौन सा है? बताइए, कर्क रेखा के निकटतम कौन सा है? सेवन का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो यहाँ पे आपका जो झांसी है ये कर्क रेखा के निकट है, ठीक है। अगला प्रश्न, मुख्य रूप से कौन सी वाहिकाएं हमारे शरीर के विभिन्न भागों से हृदय तक रक्त का वहन करती हैं? आप लोगों से प्रश्न है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ऑप्शन दे रहा हूँ आठ, नौ, सात, छः। और इसकी मैं ट्रिक बता दे रहा हूँ, मित्र पर गमछा झार। आप लोग बताइएगा आठ या नौ राज्यों से होकर गुजरती है। तो मुख्य रूप से कौन सी वाहिकाएं हमारे शरीर के विभिन्न भागों से हृदय तक जो है रक्त का वहन करती हैं? तो वो आपका है शिराएं। ओके, ऑप्शन यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। साबुन के साथ तत्परता से झागना बनाने वाले वाला जल होता है कौन सा? बताएंगे सब लोग। साबुन के साथ तत्परता से झागना बनाने वाला जल होता है तो वो होता है आपका कठोर जल। ऑप्शन यहाँ पे डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पृथ्वी पर दो स्थानों के अनुदैर्घ्य का अंतर पंद्रह डिग्री है, उनके स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? कितना अंतर होगा बताइए सब लोग। तो एक घंटे का यहाँ पे अंतर होगा। ऑप्शन यहाँ पे बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पृथ्वी का अक्ष इसके कक्षीय समतल के लंब से कितना झुका होता है? कितना होता है झुका होता है बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। तो साढ़े तेईस डिग्री जो है झुका होता है। ओके, ऑप्शन यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है कि तड़ित क्या है? तड़ित की चमक गर्जन सुनाई देने से पहले देखने में आती है क्योंकि तड़ित गर्जन से अधिक निकट होती है, या प्रकाश निर्वात के द्वारा गुजर सकता है, या प्रकाश की गति ध्वनि की गति से अधिक होती है, या जो है ध्वनि की गति प्रकाश की गति से अधिक होती है। ट्वेल्व का जवाब दीजिए। चलिए ए और बी को काट दीजिए। अब बताइए सी डी में बताइए कौन सा सही है। क्योंकि जो है प्रकाश की गति जो है ध्वनि की गति से अधिक होती है, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, चमक जो होती है वो गर्जन से पहले ही दिखाई दे देती है। चंद्र ग्रहण जो है तब होता है जब क्या आ जाता है बीच में, ये आपको बताना है। चंद्र ग्रहण। सभी को भाई गुड आफ्टरनून, सभी को गुड आफ्टरनून। चैनल को पहली बार में आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। यहाँ पे थर्टीन का आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच में आ जाती है तभी चंद्र ग्रहण होता है। थर्टीन का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। थीन बांध जिस नदी पर स्थित है वह कौन सा है बताइए। थीन बांध जिस नदी पर स्थित है वह नदी कौन सी है बताइए।
तो वो है रावी नदी। ऑप्शन यहाँ पे सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, इसरो का फुल फॉर्म बताना है। इसरो का फुल फॉर्म बहुत ईजी है, एक फुल फॉर्म से आपको जो है क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। इसरो का फुल फॉर्म बताइए। 15 का राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे तो इसरो का फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पे डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आप लोगों से प्रश्न है, इसरो की जो है स्थापना कब हुई थी और इसरो के प्रेजेंट टाइम पे अध्यक्ष कौन है एंड इसरो का मुख्यालय कहाँ पे है। ये तीन चीज़ें आप लोगों को कमेंट बॉक्स में छापनी है। अगला प्रश्न, भारतीय रेल में बड़ी लाइन ट्रैक की चौड़ाई होती है कितने मिलीमीटर, बताइए। तो ये होती है सोलह सौ छिहत्तर millimetre. Okay, option B correct हो जाएगा। पोंगल पर्व इस माह में मनाया जाता है, तो किस माह में पोंगल पर्व मनाया जाता है ये आपको बताना है। तमिलनाडु का ये पर्व है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो पोंगल पर्व जो है ये मनाया जाता है जनवरी माह में। किस मंथ में? जनवरी में, तमिलनाडु का है, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से एकमात्र तारा है कौन सा? देखिए शुक्र आपका ग्रह है, चंद्रमा उपग्रह है, पृथ्वी ग्रह है, सूर्य इसमें आपका जो है तारा है। ऑप्शन यहाँ पे डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वायु दबाव बनाती है किसकी ओर? केवल नीचे की ओर या केवल ऊपर की ओर या जो है सभी दिशाओं में, या दबाव नहीं बनाती? तो वायु दबाव बनाती है, बताइए। 19 का जवाब दीजिए। तो वायु जो है दबाव बनाती है सभी दिशाओं में, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पे सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मुक्त रूप से निलंबित सुई किस दिशा में टिकती है? बताएंगे सब लोग। मुक्त रूप से निलंबित सुई किस दिशा में टिकती है? तो ये जो है उत्तर दक्षिण दिशा में जो है टिकती है। ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? ऑक्सीजन गैस छोड़ी जाती है। ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू और कश्मीर को विशेष दर्जा प्रदान किया गया है? 370, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पे बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जो कि अब नहीं है। दुधवा नेशनल पार्क किस राज्य में है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। दुधवा नेशनल पार्क स्थित है, ये आपका उत्तर प्रदेश में ही है, उत्तर प्रदेश के लखीमपुर जिले में, ठीक है, लखीमपुर खीरी में। ऑप्शन यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और लखीमपुर खीरी जो है उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला है, ये भी आपको याद रखना है। डायबिटीज़ बीमारी शरीर के जिस अंग को प्रभावित करती है वह अंग कौन सा है? पैंक्रियाज, लीवर, हृदय, फेफड़ा।
तो वो आपका है पैंक्रियाज। ऑप्शन यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तड़ित चालक किसकी खोज की थी? तड़ित चालक की जो है खोज किसने की थी आपको बताना है। 25 का जवाब दीजिए। तो तड़ित चालक की जो खोज की गई थी बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा की गई थी। 25 का सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यहाँ पे देख सकते हैं, मैनोमीटर यंत्र का उपयोग इनमें से किसे नापने में होता है? मैनोमीटर यंत्र का उपयोग इनमें से किसे नापने में होता है? गैसों का दाब, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय रेल पहिए और धुरी का निर्माण होता है कहाँ होता है बताइए सब लोग। भारतीय रेल पहिए और धुरी का निर्माण होता है कहाँ? 27 का जवाब दीजिए सब लोग। तो इसका जो निर्माण होता है येलाहांका यानी कि बेंगलुरु में होता है आपका। ऑप्शन यहाँ पे सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, रेगिस्तान क्षेत्र में मशरूम चट्टान का निर्माण किसका उदाहरण है? किसका उदाहरण बताइए सब लोग। 28 का जवाब दीजिए सब लोग। रेगिस्तान क्षेत्र में मशरूम चट्टान का निर्माण किसका उदाहरण है? तो ये उदाहरण है अपवाहन संकुचन का, ओके ना। ऑप्शन यहाँ पे बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था, ये आपको बताना है। जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? अकबर था। ऑप्शन यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लॉर्ड कर्जन के वाइसराय होने के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी घटना नहीं घटी थी? बताइए कौन सी घटना नहीं घटी थी हुई थी। थर्टी का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन लॉर्ड कर्जन के समय नहीं हुई थी, ठीक है। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जब गठन हुआ था उस समय कौन थे भाई वायसराय? बताइए, लॉर्ड डफरिन थे। चलिए अगला प्रश्न, नगद आरक्षण अनुपात तथा जो है खुले बाजार की संक्रियाओं में विचरण किसके साधन है? मौद्रिक नीति के, बजटीय नीति के, व्यापार नीति के या राजकोषीय नीति के? किसके साधन है? थर्टी वन का जवाब दीजिए। तो ये जो है मौद्रिक नीति के साधन है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को संयुक्त प्रांत के गवर्नर सर हैरी हेग ने किसके नेतृत्व में अल्पमत की सरकार गठित की थी? नवाब छतारी के नेतृत्व में। ऑप्शन यहाँ पे आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि मैं जब कल हिंदी की क्लास लिया था तो उसमें बहुत सारे बच्चे बता रहे थे कि सर क्या इसी लेवल के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं? तो मेरा कहना होगा हाँ, इसी लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न, भाई जो तैयारी किया है, अच्छे से सब्जेक्ट कंप्लीट किया है पहले से ही, तो उसको तो क्वेश्चन सरल ही लगेंगे। अब जो नहीं पढ़ा है तो उसको तो कोई भी सब्जेक्ट हो टफ ही लगेगा, ठीक है ना। तो कंटिन्यू अपनी स्टडी आप लोग जारी रखें। अगला प्रश्न, संयुक्त प्रांत में उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में कांग्रेस की सरकार किसके नेतृत्व में गठित हुई थी? मोहनलाल सक्सेना के नेतृत्व में, या जो है गोविंद वल्लभ पंत के, या चौधरी खालिक जुमा के, या नवाब छतारी। ये तो हो गया थर्टी थ्री का आपका जो है, सॉरी नवाब छतारी ऑप्शन में और एक था, हाँ तो यहाँ पे ऑप्शन जो आपका सही होगा बी वाला सही होगा, ठीक है ना, गोविंद वल्लभ पंत के नेतृत्व में, ठीक है। दो क्वेश्चन उसी तरीके के आ गए थे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बलिया के किस कांग्रेसी नेता के नेतृत्व में अस्थायी सरकार की स्थापना हुई थी? बताइए वो कौन से कांग्रेसी नेता थे? भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? 1942 में। तो वो कांग्रेसी नेता कौन थे भाई? वो थे आपके चित्तू पांडे, ठीक है ना, चित्तू पांडे के नेतृत्व में अस्थायी सरकार की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा जो है नगर पालिका विधेयक पारित हुआ था? वो कौन सा जो है संवैधानिक संशोधन है जिसके द्वारा नगर पालिका विधेयक पारित हुआ था? तो वो आपका है चौहत्तरवां संविधान संशोधन, आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से जो है किस परिस्थिति के अंतर्गत राज्यसभा को भंग किया जा सकता है? थर्टी सिक्स का जवाब दीजिए। जब देश में वित्तीय आपातकाल घोषित हुआ हो, या जब संवैधानिक तंत्र के असफल हो जाने पर आपातकाल की घोषणा की गई हो, या ए व बी दोनों, या उपयुक्त में से कोई नहीं। उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि राज्यसभा को भंग ही नहीं किया जा सकता। अगला प्रश्न है, किसी विशाल झरने की तली में पानी का तापक्रम उसके सबसे ऊपरी भाग की तुलना में अधिक होता है क्योंकि गिरता हुआ पानी सूर्य की गर्मी सोख लेता है, या तली के पानी में अधिक स्थित ऊर्जा होती है, या गिरते हुए पानी की गतिज ऊर्जा उष्मा में परिवर्तित हो जाती है, या नदी तल के शैलों में से उष्मा निकलती है। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, गिरते हुए पानी की गतिज ऊर्जा उष्मा में परिवर्तित हो जाती है। नानबाई की भट्टी में डबल रोटी बनाते समय खामीर यानी कि यीस्ट मिलाने का कारण क्या है? डबल रोटी में ये जो यीस्ट मिलाया जाता है उसका कारण क्या है मिलाने का, ये आपको बताना है। तो डबल रोटी को जो है नरम और स्पंजी बनाने के लिए जो है यीस्ट का इस्तेमाल किया जाता है, ओके ना। ऑप्शन यहाँ पे बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पेसमेकर का संबंध किससे है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। गति प्रेरक यानी कि मेस सॉरी पेस मेकर का संबंध किससे है? हृदय से है। ऑप्शन यहाँ पे सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ध्वनि का वेग किसमें अधिक होता है? ध्वनि का वेग किसमें अधिक होता है? इस्पात में यानी कि ठोस वस्तुओं में होता है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्न उत्पादों में से किसे आईएसआई चिन्ह प्रदान नहीं किया जाता है? तो विद्युत सामग्री में किया जाता है, बिस्कुट में किया जाता है, कपड़ा में किया जाता है, होजरी के माल में नहीं किया जाता है आईएसआई चिन्ह प्रदान। ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में कौन सी खाद्य फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा अप्रैल में काट ली जाती है? उस फसल का नाम बताइए आप लोग।
वो फसल है गेहूं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, एशिया एवं प्रशांत के लिए आर्थिक एवं सामाजिक आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? गेहूं जो आपकी फसल थी, ये आप लोगों से प्रश्न मेरा ये है कि गेहूं खरीफ की फसल है या रबी की फसल है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आप लोग, बताइए। और इसका भी जवाब दीजिए 43 का। तो इसका जो मुख्यालय है बैंकॉक में है। ऑप्शन यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन से क्वेश्चन जरूर आएगा आपके एग्जाम में। अगला प्रश्न, उन अवशिष्ट मामलों पर जिनका केंद्रीय राज्य समवर्ती सूचियों में उल्लेख ना हो, कौन विधि निर्माण कर सकता है? केवल संसद कर सकती है। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? बताइए सब लोग भाई, सांसदों के जो वेतन का निर्णय होता है वो कौन करते हैं? संसद करता है। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, लॉफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। लॉफिंग गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? रासायनिक नाम बताना है आपको। सूत्र भी पता है तो सूत्र भी बता दीजिए। ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है एग्जाम में, तो नहीं पता है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और नोट कर लीजिएगा। तो लॉफिंग गैस का रासायनिक नाम है नाइट्रस ऑक्साइड। ऑप्शन यहाँ पे आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फार्मूला पूछे तो एन टू ओ। ठीक है, अगला प्रश्न, पीतल किसकी मिश्र धातु है भाई? पीतल, पीतल किसकी मिश्र धातु है बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पीतल किसकी मिश्र धातु है? सीसा और टिन, जस्ता और तांबा, एंटीमनी टिन और सीसा, जस्ता टिन और तांबा। तो ये तांबा और जिंक का मिश्रण है। ठीक है ना, ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जस्ता दिख जाए तो टिक कर देना है। पृथ्वी के निकटतम कौन सा ग्रह कक्षा में रहता है? वो आपका है शुक्र। ऑप्शन यहाँ पे सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रक्त के थक्के जमने का कारण क्या है? रक्त के थक्के जमने का कारण क्या है? थ्रोम्बिन। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। जिस संवेष्टन प्रौद्योगिकी के कारण हरित क्रांति आई उसके मुख्य अंग थे, क्या मुख्य अंग थे बताइए?
तो सिंचाई, जैव रासायनिक उर्वरक और अधिक उत्पादन करने वाले बीजों की किस्में। ऑप्शन यहाँ पे सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की जो है जीके जीएस की क्लास। कैसी रही क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। ऐसी ही डेली क्लासेस देखने के लिए education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी क्लासेस आएँ, जो भी अपडेट आएँ, वो अपडेट आपको मिल सके, ऑथेंटिक अपडेट मिल सके हमारे चैनल के द्वारा। ओके ना, कुछ भी डाउट्स है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, Instagram पे मैसेज कर सकते हो। बाकी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी क्लासेस आएँ नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you so much. मिलते हैं शाम छः पैंतालीस वाली क्लास पे। Bye bye, take care.